नमस्कार दोस्तों, ये जो फैमिली फोटो आप देख रहे हैं ये Kerala का नॉर्थन मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कासरगोड का एक मुस्लिम फैमिली फोटो है। इनका नाम है शुकुर। ये काफ़ी फेमस है Kerala में, एक मूवी एक्टर है, कैरेक्टर रोल्स प्ले करते हैं। ये इनकी वाइफ शीना। दोनों की शादी करीब 30 साल पहले हुई थी। अब जाके इनका फिर से शादी होने वाला है। हुआ यह था दोस्तों, करीब 30 साल पहले दोनों की शादी Muslim personal law Shariat application act of 1937 के अंडर हुई थी, जिसे कॉमनली शरिया लॉ कहते हैं। ये जो शरिया लॉ है दोस्तों, ब्रिटिश एरा लॉ है। इंडिया में जितने मुस्लिम्स रहते थे इनका बर्थ, डेथ, मैरिज, सक्सेशन, ये सबसे रिलेटेड प्रोविजन है Muslim personal law Shariat application act of 1937 में। अब दोनों ने डिसाइड किया है इनकी शादी को Special Marriage Act of 1954 के अंडर रजिस्टर करने के लिए। Special Marriage Act क्या कहता है दोस्तों, देखिए हमारे देश में अगर एक मेल एंड फीमेल को आपस में शादी करना है, उस शादी को रजिस्टर करने का दो ऑप्शन है। या तो कोई पर्सनल लॉस के अंडर रजिस्टर करो। बेसिकली अगर हिंदू कपल की शादी हो रही है तो वो हिंदू मैरिज एक्ट के अंडर शादी कर सकते हैं। क्रिश्चियंस का है तो क्रिश्चियंस का पर्सनल लॉ है, मुस्लिम्स का शरीयत लॉ है। तो इस तरह अलग-अलग रिलीजन्स के लिए अलग-अलग पर्सनल लॉस है, उस पर्सनल लॉ के अंडर वो शादी कर सकते हैं। आप अलग-अलग पर्सनल लॉस में प्रोविजंस भी अलग-अलग आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। नाउ अगर कोई एक कपल को किसी भी पर्सनल लॉ के अंडर अपनी शादी को रजिस्टर नहीं करना है तो वो Special Marriage Act के अंडर रजिस्टर कर सकता है। जैसे कि मान लीजिए एक हिंदू और मुस्लिम की शादी हो रही है आपस में, ठीक है, तो कोई ना कोई एक पर्सनल लॉ के अंडर शादी करने के लिए शायद फैमिली मजबूर करेंगे, तो वो ये डिसाइड कर सकता है हम कोई पर्सनल लॉ के अंडर शादी रजिस्टर नहीं करेंगे, हम स्पेशल मैरिज लॉ के अंडर शादी रजिस्टर करेंगे। या फिर कोई फॉरेन नेशनल्स की शादी हो रही है इंडिया में, तो वो भी तो Special Marriage Act के अंडर शादी कर सकते हैं। मतलब ये इररेस्पेक्टिव ऑफ पर्सनल लॉ है दोस्तों। पर्सनल लॉस में जो कुछ भी लिखा होगा ना वो सब Special Marriage Act में एप्लीकेबल नहीं होगा। तो अब ये couple Special Marriage Act select करने का रीजन क्या है दोस्तों? Reason is inheritance of property. Basically Sharia law के अंडर अगर इनकी शादी रजिस्टर्ड रहेंगे तो इनकी जो बेटियां हैं इन्हें इक्वल शेयर ऑफ प्रॉपर्टीज नहीं मिलेगा। बेसिकली माँ बाप के जो प्रॉपर्टी है इसमें इक्वल राइट्स बेटियों का नहीं रहेगा। ये कहता है Muslim personal law Shariat application act of 1937। मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। देखा जाएगा तो मुस्लिम पर्सनल लॉज के अंडर, बेसिकली शरिया लॉ के अंडर वीमन के खिलाफ थोड़ा बहुत डिस्क्रिमिनेशन है in terms of property inheritance. For example, a wife takes one by eight share of her husband's property upon his death if they have lineal descendants. If not, she takes one by fourth of share. क्या बताया जा रहा है? देखिए, एक Muslim couple उनका कोई बच्चे नहीं है। अगर हस्बैंड का डेथ होता है तो वाइफ को हस्बैंड का प्रॉपर्टी का one by fourth of share मिल जाएगा। बाकी जो थ्री बाई फोर्थ है उसके ऊपर राइट्स रहेगा हस्बैंड के जो ब्रदर्स है, ठीक है। और अगर उनके बच्चे हैं तो वाइफ को हस्बैंड का जो प्रॉपर्टी है उसका वन बाई एट मिलेगा, बाकी बच्चों को दिया जाएगा। अब जो बच्चे हैं दोस्तों, बच्चे में अगर एक बेटा है, बेटा को बेटी से ज्यादा मिलेगा। बेसिकली बेटी को जितना प्रॉपर्टी दिया जाएगा ना उससे डबल मिलेगा बेटों को। या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं, बेटा को जो प्रॉपर्टी मिलेगा ना उसका केवल आधा बेटी को मिलेगा, ठीक है। इसका लॉजिक ये है दोस्तों, बेटी का तो शादी होगी, है कि नहीं, तो उन्हें उधर से मेहर वगैरह मिल जाएगा, तो ये इसका लॉजिक बताया जा रहा है, ठीक है। नाउ इस केस में क्या हो रहा है, ये जो कपल है शुकूर एंड शीना, इनके तीन बेटियां हैं। शरिया लॉ के अंडर अगर एक कपल का कोई बेटा नहीं है तो बेटियों को कपल के जो प्रॉपर्टी से उसका केवल टू बाई थर्ड मिलेगा, ठीक है। टू बाई थर्ड को तीन हिस्सों में बांटना पड़ेगा, बाकी जो वन बाई थर्ड है ना, ये जो हस्बैंड है उनके ब्रदर्स को दिया जाएगा। अगर इस कपल का एक बेटा होता ना तब ये इश्यू नहीं होता। बेटा नहीं होने की वजह से, बेसिकली मेल हेयर नहीं होने की वजह से ये इश्यू हुआ है दोस्तों। तो ये शरिया लॉ के अंडर जो सक्सेशन ऑफ प्रॉपर्टी है इसको बाईपास करने के लिए ये जो कपल है अभी फिर से शादी करेंगे Special Marriage Act के अंडर। Special Marriage Act के अंडर शरिया लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। इंडियन सक्सेशन एक्ट के हिसाब से बेटियों को पूरा प्रॉपर्टी के ऊपर राइट्स होगा, तीन हिस्सों में बांटा जाएगा। तो Special Marriage Act of 1954 के अंडर शादी करने के लिए कौन-कौन से कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ेगा, देखिए दोस्तों। सबसे पहले section 15 of the Special Marriage Act allows for any marriage celebrated not according to the provisions of the Special Marriage Act can be registered under the Act. मतलब कोई भी ऐसे शादी जो Special Marriage Act के प्रोविजंस के अंडर रजिस्टर नहीं हुआ है उसे Special Marriage Act के अंडर फिर से रजिस्टर कर सकता है, ये कहता है section 15 of the Special Marriage Act, ठीक है। This can happen when, अब कुछ कंडीशन है दोस्तों। ये ceremony of marriage has been performed between the parties and they have been living together as husband and wife ever since. Basically देखिए, एक तो मैरिज सेरेमनी कंडक्ट हो जाना चाहिए, ठीक है, दोनों पार्टीज के बीच में, और दोनों पार्टीज एक साथ रहना चाहिए, ठीक है, एज हस्बैंड एंड वाइफ। मतलब जब से उनकी मैरिज सेरेमनी हुआ है तब से एज हस्बैंड एंड वाइफ उनका स्टेटस होना चाहिए। फिर neither party has at the time of registration more than one spouse living. Marriage जब रजिस्टर हुआ था उनका दूसरा कोई स्पाउस जिंदा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपका ऑलरेडी एक पार्टनर है और आपने दूसरी शादी की, वो अलाउड नहीं है। फिर neither party is an idiot और a lunatic at the time of registration. Marriage registration के टाइम पर दोनों पार्टीज जो है मेंटली फिट होना चाहिए, ठीक है। फिर the parties have completed the age of 21 years at the time of registration. Parties का जो मिनिमम एज है वो 21 होना चाहिए।
तो कहने का मतलब यह है दोस्तों, the procedure for registering an existing marriage would be the same as solemnising a new marriage. इस केस में ये जो कपल है वो दोबारा मैरिज को रजिस्टर कर रहे हैं, है कि नहीं, तो उन्हें सेम प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा जैसे कि वो एक नई शादी कर रहे हैं, ठीक है। Both the parties must have been residing within the district of marriage officer for a period of not less than 30 days and a 30 day notice is given by the marriage officer for objections. ऐसा आपने सुना होगा दोस्तों, अगर किसी को इस तरह के मैरिज करना है, बेसिकली एक मैरिज ऑफिसर के सामने जाके अपना मैरिज को रजिस्टर करना है, तो सबसे पहले एप्लीकेशन देना होगा और 30 दिन तक नोटिस पीरियड रहेगा और 30 दिन में दोनों जो पार्टीज है वो उसी डिस्ट्रिक्ट में रहना चाहिए जहां पे वो मैरिज ऑफिसर का पोस्टिंग है, ठीक है। और वो 30 दिन का नोटिस पीरियड में किसी का ऑब्जेक्शन आया तो शादी नहीं हो सकता। 30 दिन में अगर किसी ने ऑब्जेक्ट नहीं किया, किसी का ऑब्जेक्शन नहीं आया, तब जाके वो शादी होगा। आपने कई सारे मूवीज में देखा होगा जो कपल्स है या फिर जो, अ, आपस में प्यार करने वाले लोग हैं वो भाग के शादी करते हैं, मतलब सीधा सीधा भाग जाते हैं और मैरिज ऑफिसर के सामने जाके शादी रजिस्टर करवाते हैं। एक्चुअली ऐसा नहीं हो सकता। 30 दिन का टाइम पीरियड रहता है दोस्तों, 30 दिन का नोटिस पीरियड रहता है, 30 दिन तक वो नोटिस चिपका, चिपकाया जाएगा और अगर किसी का ऑब्जेक्शन है वो दे सकते हैं। ऐसे सीधा सीधा जाके आपका शादी कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है। And the registration of the marriage under SMA would mean that the couple would now be governed under secular law and for inheritance the Indian Succession Act would apply. तो जैसे इनकी शादी Special Marriage Act के अंडर रजिस्टर होगा तो कोई भी पर्सनल लॉ इनके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। वो one by third, two by third, one by four, one by eight, ये सब कुछ एप्लीकेबल नहीं होगा। इंडियन सक्सेशन एक्ट के हिसाब से उनकी जो बेटियां हैं उन्हें फादर एंड मदर के प्रॉपर्टीज मिल जाएगा। तो दोस्तों that's it. देखिए दोस्तों, ये कोई नई इंसिडेंट नहीं है, काफ़ी सारे Muslim couples ने इस तरह अपनी मैरिज को री रजिस्टर किया है Special Marriage Act के अंदर, ताकि अपने जो प्रॉपर्टीज है वो बेटे बेटियों को प्रॉपर तरीके से मिल जाए। देखा जाएगा तो इन सारे इश्यूज को अवॉइड करने के लिए government of India uniform civil code लेके आने का प्लान बनाया था, but majority of Muslim citizens जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड के खिलाफ है, जबकि उन्हें पता है पर्सनल लॉज के अंडर प्रॉब्लम्स है, केवल मुस्लिम पर्सनल लॉज के अंडर नहीं और भी रिलीजन के पर्सनल लॉज के अंडर इश्यूज है। तो सबसे अच्छा यही रहेगा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लेके आए, जितने भी पर्सनल लॉज है उसे कैंसिल करके एक सिंगल यूनिफॉर्म लॉ हो जाए देश में जितने सिटीजन है उनके। तो इस बारे में आपका क्या ओपिनियन है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.